Hello hello everyone, good morning. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो जी देखिए मॉर्निंग का टाइम है और आज है अष्टमी पूजा, हमारे यहाँ है कन्या पूजन, अष्टमी करती हूँ मैं। और यहाँ पर देखिए मॉर्निंग में मैंने झाड़ू पोछा किया और किचन को क्लीन किया। वैसे तो रात में भी क्लीन करके सोई थी, लेकिन फिर भी एक बार रहता है कि कपड़ा मारना, तो बस मैंने कपड़ा वपड़ा मारा किचन में। और यहाँ पर मैंने छोले राजमा को बॉईल होने के लिए रख दिया है। और उसके बाद चली गई थी मैं नहाने, तो आ गई हूँ नहाकर। और देखिए काफ़ी सारी तैयारी मैंने कर ली है, जैसे कि छोले राजमा उबल रहे हैं एक तरफ, और किचन में ना बहुत ज़्यादा भीड़ सी हो रही थी। मैंने कहा पहले ना थोड़ा सा खाली कर लेती हूँ और फिर जाके मैं आगे के काम करूँगी, क्योंकि ज़्यादा भीड़ सी हुई रहती है ना तो हाथ नहीं चलते बिल्कुल भी काम करने के लिए। तो देखिए मैंने इस वाले गैस पर ये रख दिए हैं छोले, मेरे बॉईल हो रहे हैं अभी। और साथ में मैं अभी कर रही हूँ अपने हलवा बनाने की तैयारी। सूजी मैंने छान ली है, सूजी और बेसन दोनों का बनाती हूँ मैं मिक्स करके ना। थोड़ी सूजी लेती हूँ, थोड़ा सा बेसन लेती हूँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हलवा बनता है। और वैसे तो देखो हलवा कोई खाता नहीं, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत तो प्रसाद के तौर पर खाना ही पड़ता है। तो देखिए मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पर, उस पर डाला है देसी घी, कुछ रिफाइंड डाला था, कुछ घी डाला था, और यहाँ पर मैंने इसमें डाल दी है सूजी। धीमी धीमी आंच पर भून लूँगी। कढ़ाई बहुत ही ज़्यादा अच्छी है ये, और मोटी कढ़ाई है ना तो इसमें खाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है। देखने में थोड़ी सी <laughs> बेकार लगती है क्योंकि घर से आई थी ना गाँव में चूल्हे पर चढ़ाते हैं, तो इस वजह से ये ना बहुत ज़्यादा काली हो रखी है और साफ़ भी नहीं होती है अब तो। तो बस लेकिन खाना इसमें बहुत अच्छा बनता है क्योंकि ये ना भारी कढ़ाई है, सब्जी भी बनाओ तो बहुत ही ज़्यादा धीमी धीमी आँच पर अच्छी बनती है। तो देखिए सूजी को मैंने ब्राउन कर लिया था बहुत अच्छे से, क्योंकि मैं ना अच्छे से ब्राउन करती हूँ, एकदम कच्ची कच्चे से मैं नहीं रखती हूँ, मुझे वो सफ़ेद सफ़ेद हलवा ना अच्छा नहीं लगता है। तो बस सूजी भुन गई थी, उसमें पानी डाल दिया और चीनी डालकर हलवा तैयार हो गया है। और इधर बना रही हूँ मैं अपने काले चने, जो कि चने भी बनाऊँगी मैं। तो बस मैंने सरसों का तेल डाला, उसमें डाला जीरा और हींग आजकल ख़त्म हो रहा है। <laughs> आप लोग सोच रहे होंगे हींग नहीं डल रहा है सब्जी में, तो सब्जी में हींग नहीं डल रहा है क्योंकि हींग ख़त्म है, ध्यान नहीं रहता है मंगाना। और यहाँ पर मैंने उसमें डाल दी है हल्दी। मैं काले चने इसी तरीके से बनाती हूँ और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। एक ही बार में उबल भी जाते हैं और छुक भी जाते हैं, मतलब मसाले वाले बन जाते हैं। ऐसे ना हमारी अम्मा बनाती थी, जहाँ पर मैं रहती थी ना साहिबाबाद में, वो अम्मा बनाती थी, बहुत ही टेस्टी लगते थे उनके हाथ के चने। तो बस मैं भी ऐसे ही बना लेती हूँ। जीरा जैसे डाला, उसमें हल्दी डाली और इसमें मैं अपने डाल दूँगी सारे मसाले और बस पानी डाल कर ना, इसमें इतना पानी डालना है जितने में जितने पानी में ना ये बिल्कुल अच्छे से गल जाए, पानी नहीं रहना चाहिए। और मैं इतना पानी डालती हूँ अंदाजे से ही कि बस पानी पानी में चने गल जाए और एकदम अच्छे से फ्राई भी हो जाए। देखना मैं आपको दिखाऊंगी कैसे बनकर तैयार होंगे चने। तो बस चने उधर बन रहा है क्योंकि एक ही कुकर में और मैं ना सब कुछ बना रही थी साथ के साथ, क्योंकि कुकर एक ही है और सामान मुझे, चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा बनानी थी। तो सबसे पहले मैं कर रही हूँ कढ़ाई खाली। देखिए हलवा बन गया था तो मैंने कहा इसको रिता लेती हूँ किसी बर्तन में, और फिर मुझे छोले के लिए मसाला फ्राई करना है कढ़ाई में, क्योंकि मैं ज़्यादा बर्तन नहीं करती हूँ, साथ के साथ ना मैं बर्तन साफ़ भी करती रहती हूँ और बस ये कढ़ाई खाली कर लूँगी और बस इसमें फिर जाकर मैं छोले के लिए अपने मसाला करूँगी तैयार। तो जी देखिए, छोले का मसाला भी मेरा तैयार हो गया है और लहसुन प्याज से जैसे डरना नहीं था, बस चार पाँच टमाटर मैंने मिक्सी में पेस्ट बना लिया था, क्योंकि पेस्ट बनाते हैं ना तो ग्रेवी अच्छे से बन जाती है। और बस इसमें सारे मसाले डाल दिए थे अपने, बहुत ही चटपटा से बना रही हूँ, जैसे कि हमारे घर में ना तेज़ मसाले ही खाए जाते हैं। तो यहाँ पर हलवे में थोड़े से डाल दूँगी मैं अपने ड्राई फ्रूट जो कि मैंने कट किए थे, काजू बादाम और थोड़ा सा गोला, मैंने कहा चलो डाल देती हूँ ऊपर से ना अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे मसाला भी अच्छे से भुन गया था, इसमें छोले डाल दिए हैं, बस इसको मैं अब पका लूँगी अच्छे से और थोड़ी गाढ़े से ही बनाऊँगी, पतले वाले नहीं बनाऊँगी। पूरे के, पूरी के साथ में जैसे होता है ना ऐसे बनाऊँगी। तो जी देखिए चने भी मेरे बनकर तैयार हो गई है एकदम। थोड़ा सा डाल दिया है इसमें ऊपर से हरा धनिया और बहुत ही ज़्यादा <laughs> यम्मी लग रहे हैं ना। और इधर गोभी भी मैंने बना ली थी, मैं ना इरादा नहीं था मेरा गोभी बनाने का, लेकिन फिर भी मैंने बना दी थी। और इधर मैंने छोले पलट लिए थे कढ़ाई में से, क्योंकि मुझे ना गिरने का डर रहता है कढ़ाई में से ना, ज़्यादा गिरने का डर रहता है, तो मैंने भिगोने में रिता लिए थे। और इधर काले चने भी मेरे बन गए हैं। खाना मेरा लगभग सब कुछ बन ही चुका है। और ये है हलवा और चावल भी मैंने बना लिए थे। और मैंने ना पूरियाँ भी सेक ली थी थोड़ी सी, कि जैसे मैं पूजा कर लूँ अपना भोग वोग लगाने का जो काम होता है पूजने का, वो मैंने कर लिया था। ये मैंने थाली लगा ली है पूरी, छोले चावल जो भी सब खाना बनाया था एक थाली भर के पूरा निकाल दी है और पूजा मैंने कर ली थी। फिर मैं आ गई हूँ किचन में। अब मैं बनाऊँगी कन्याओं के लिए पूरियाँ और उसके बाद में मैं कन्याओं को फिर इकट्ठा करूँगी। आज के दिन कन्या मिलने मैंने <laughs> कन्याओं को मिलने में भी बहुत ज़्यादा वो लगता है, ढूंढना पड़ता है, बहुत खड़े होना पड़ता है कि कभी किसी के घर जाओ कभी किसी के। लेकिन हमारे यहाँ ना बहुत आराम से मिल गई थी, आंटी जो गई गई थी ना तो उनको <laughs> मिल गई थी। देखिए पूरी जल्दबाजी होती है ना जब, ऐसा ही होता है। पूरी डाल रही थी, पूरी भी टूट गई।
तो आंटी ने की थी ना, जो हमारी मकान मालिक थी, उन्होंने भी की थी तो पहले मैं बुला कर ले आई थी, फिर बस मैंने साथ के साथ ही कर दी थी। मैंने कहा अगर चली गई एक बार तो फिर मिलेगी नहीं बिल्कुल भी। और इनके पापा नहीं आए थे, लेकिन फिर भी मैंने ना बैठा ली थी। मैंने कहा चलो जब तक मैं करती हूँ तो मैं आ जाएँगे। तो देखिए यहाँ पूजा हो गई थी तो बस मैंने वासु को बोल दिया था कि ये नारियल छीनने के लिए, क्योंकि ये प्रसाद भी देना पड़ता है बच्चों को। और बस ये नारियल छिल जाएगा, ये काम नहीं कर पाती हूँ मैं, बाकी सब कर लेती हूँ, बस नारियल ही नहीं छिलता है मुझसे। तो वासु ने छील दिया था नारियल और यहाँ पर देखिए कन्याएँ भी आ गई थी। बस अब हम करेंगे कन्या पूजन, पैर वैर में पूज लूँगी उनके, धो दूँगी और टीका लगा रहा है गोलू।
कमा लो कितना कमाओगे अब देखो कितना कमा रहे
ले। लगवा लेना।
ऐसे लगा।
ना ना। देख बेड पे कलावा रखा हुआ
इसे पता उसकी सोनू की लौंडिया। अरे वाह बैठ जाओ। पैसे भी मिलेंगे।
नहीं खाना है थोड़ा सा।
अरे नहीं।
नहीं थोड़ा सा खाना है।
अरे मैं नहीं खा रही अब
ओ मिष्टी इसमें से खा अब अब इसमें से खा।
क्या करूँ बाय बाय क्या करूँ मैं खड़ा करूँ? आप कर लो मैं क्यों करूँ?
पूरी चाहिए और? बिल्कुल नहीं लेगी।
मैं लड्डू नहीं खाऊँगा। मैं भी खाऊँगा। तेरा मैं मेरी नकल करता। मुँह फोड़ दूँगी लड्डू तेरा मैं। मैं भी। वहाँ मत जा। मैं नकल कर रहे तो। मैं नकल कर रही तो। और गाड़ी। चल जाऊँगी मैं घर।
हेलो गाइस तो जी साढ़े बारह बज रहे हैं और काम मेरा सारा निमट गया है। ऐसी भाग दौड़ मची एकदम, <laughs> ऐसी भाग दौड़ मची। कन्याओं में ना ऐसा ही होता है। कोई बस एक मतलब एक के बाद एक खड़ा रहता है। कोई एक आंटी खड़ी थी तो बस फटाफट कन्या करी और बस पैर पूजे और जो देना था वो दिया। खाते तो है ही नहीं क्योंकि इतना <laughs> जगह खा खा के बच्चों का पेट फुल हुआ रहता है। और बस फिर कन्या जिमाई, फिर सबका व्रत खुला मतलब हमने सबने व्रत खोला, जैसे कि हमारे घर में सबका ही व्रत था, सिर्फ़ इनके पापा को छोड़ के। उनसे नहीं रखा जाता है, वे नहीं रखते हैं, वासु का, मेरा, गोलू का, परी का, सबका फास्ट था। तो हमने सबने व्रत खोल लिया है और ये लोग खाना वाना खा के चले गए हैं। और मैंने अपना सारा काम कंप्लीट किया है पहले। मैंने कहा अगर मैं लेट गई ना तो मेरे से नहीं उठा जाएगा, क्योंकि व्रत के बाद जब खाना खाते हैं ना एकदम ऐसा नशा सा होता है ना कि बिल्कुल भी मन नहीं करता कुछ भी करने का। तो मैंने बर्तन जो थे बड़े बड़े सारे बर्तन साफ किए, झाड़ू लगाई, पोछा लगाया दोबारा और किचन विचन मतलब क्लीन कर दी है। और परी बार बार जा रही है कन्याओं में तो लेके आ रही है।
इतना सारा उसने भी भर दिया है ला के। तो ये देखिए परी को ना प्लेट मिली है, बहुत अच्छी है स्टील की प्लेट। और भी बर्तन मिले हैं किचन में हैं। और अब ना धीरे धीरे प्लास्टिक का सामान सबने देना बंद कर दिया है, क्योंकि कुछ नहीं होता उनका ना, बेफालतू में पड़ी रहती है, ऐसे ही कबाड़ियों के ही देनी पड़ती है। इससे अच्छा तुम बच्चों को पैसे दे दो, बच्चे खुश भी हो जाते हैं, चॉकलेट दे दो, टॉफ़ी दे दो, कॉपी, किताब, कुछ भी दे दो। और मतलब स्टील का वो मतलब प्लास्टिक का बर्तन तो मुझे बहुत ही ज़्यादा बेकार लगता है। तो ये देखिए, ये काफ़ी अच्छी प्लेट है। और हमारे घर में इस तरह की जितनी भी प्लेट है ना, सारी परी को कन्याओं में ही मिली हुई है। कोई भी मैंने नहीं खरीदी, <laughs> परी को हर साल दो चार मिल ही जाती है। तो इस बार ये मिली है और एक किचन में रखी है, वो भी स्टील की है, वो मिली है। तो मैंने ना अभी ग्रीन टी बना ली है, मैंने कहा ग्रीन टी ले लेती हूँ और फिर जाके मैं आराम करूँगी। तो ये है मेरी ग्रीन टी। और बस जैसे खा लिया था मैंने भी खाना वाना, एक पूरी और थोड़े से चावल, छोले चावल बनाई थी, आलू गोभी की सब्ज़ी। आलू गोभी की सब्ज़ी इतनी ज़्यादा टेस्टी बनी थी, बिल्कुल निमट गई है। बच्चों ने भी खूब अच्छे से खाई शौक से और इन्होंने भी सबने आलू गोभी की सब्ज़ी ज़्यादा खाई। अभी बस छोले बचे हैं, आलू गोभी की ख़त्म हो गई है सब्ज़ी। और परी कन्याओं में जा रही है, गोलू अपने पापा के साथ दुकान चला गया और लाइट है नहीं तो बस मैं भी अभी आराम करूँगी। पहले ग्रीन टी लेती हूँ अपनी। हेलो गाइस, तो जी अभी शाम का टाइम है और जैसे मैंने आपसे बात की थी उसके बाद हम लोग सो गए थे तो बिल्कुल भी नहीं उठे और खाना भी हमारे घर में किसी ने नहीं खाया है। तो अभी मैंने बोला परी मैंने लिए खाना ले आओ, क्योंकि मैं सोच रही थी अभी खा लेती हूँ जो भी मुझे कुछ खाना है और फिर मैं नहीं खाऊंगी। तो ये देखिए ये कितने सारे छोले चावल लेकर आई है, तो ये कितने भर के लाई है। इतने खाती हूँ मैं, ये खाते हैं ना इतने इतने।
मैं भी खा।
मैं इतने से चावल खाती हूँ बिल्कुल, और उसके ऊपर सब्जी डाल लेती हूँ ना तो वो इतने सारे हो जाते हैं, मुझे खाने भारी हो जाते हैं। तो मैं अब आधे परी को दूंगी इसमें से और मैं बहुत ही थोड़े से खाऊंगी क्योंकि रात का टाइम है, वेट लूज जर्नी चल रही है। सब्जी भी कितनी डाल कर लाई है परी। वैसे खाने में ना ऐसे ही मजा आता है, मैं ऐसे ही खाती हूँ, थोड़े से चावल सब्जी ज्यादा, और सब्जी दोनों ही बहुत ज्यादा टेस्टी बनी थी। मन तो नहीं है, मुझे भूख भी नहीं लग रही, लेकिन ये है कि नहीं खाया ना तो फिर बाद में भूख लगने लगेगी। तो मैंने अभी देखिए बस बहुत ही थोड़े से चावल छोले लिए हैं और मैं इनको ही खाऊंगी। और बच्चों ने भी मतलब दिन में किसी ने भी खाना नहीं खाया, इनके पापा भी आए थे, बस थोड़ी देर आराम किया और मैं तो सो ही रखी थी, मैं भी सोकर चले गए। थोड़ी देर मैंने बोला कि खाना खाओगे, बोलने लगे नहीं खाना नहीं खाऊंगा, भूख नहीं लग रही, क्योंकि ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक हमने खाना खाया था। तो चलिए जी हम खा लेते हैं। और परी तो अभी उठी है, मैं तो उठ भी गई थी, परी तो अभी उठी है।
तो चलिए जी, मैं खा लेती हूँ, इसके बाद लूँगी अपनी ग्रीन टी। और आज का मेरा रूटीन यही है जो आपके साथ शेयर किया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ कल एक अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।